नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Samsung Galaxy A four versus Infinix Zero twenty का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Samsung Galaxy A W S चार में छह पॉइंट चार आठ इंच जबकि ज़ीरो बीस में छह पॉइंट चार सात इंच की लेंथ मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। विड्थ की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही तीन पॉइंट ज़ीरो दो इंच की विड्थ मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Samsung Galaxy A W S चार में एक सौ पचानवे ग्राम्स जबकि ज़ीरो बीस में एक सौ छियानवे ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि सेम जैसा ही है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Samsung Galaxy A four में और एल सी डी जबकि ज़ीरो बीस में A M O L E D की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही बीस रेशियो नाइन मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो Samsung Galaxy A W S चार में छह पॉइंट पाँच इंचेस जबकि ज़ीरो बीस में छह पॉइंट सात इंचेस मिलती है। Display resolution Samsung Galaxy A W S चार में सात सौ बीस बाई सोलह सौ और ज़ीरो ट्वेंटी में एक हज़ार अस्सी बाई दो हज़ार चार सौ मिलता है। Screen to body ratio Samsung Galaxy A W S चार में अस्सी पॉइंट सात पाँच प्रतिशत जबकि ज़ीरो बीस में पचासी पॉइंट नौ आठ प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो Samsung Galaxy A W S चार में दो सौ सत्तर पिक्सेल प्रति इंच जबकि ज़ीरो बीस में तीन सौ तिरानवे पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मैन कैमरा की तो Samsung Galaxy A W S चार में थ्री कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, मैक्रो कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और ज़ीरो ट्वेंटी की बात करें तो इसमें भी हमें थ्री कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में अननोन कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सात डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो Samsung Galaxy A four में Mali G fifty two M P one जबकि ज़ीरो बीस में Mali G fifty seven M C दो मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Samsung Galaxy A four में Samsung Exynos eight hundred fifty और ज़ीरो ट्वेंटी में MediaTek Helio G ninety nine मिलता है। बात करें रैम की तो Samsung Galaxy A W S चार में चार गीगाबाइट जबकि ज़ीरो बीस में आठ गीगाबाइट रैम मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो Samsung Galaxy A W S चार में चौंसठ गीगाबाइट जबकि ज़ीरो बीस में एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Samsung Galaxy A four में अप टू वन टेराबाइट जबकि ज़ीरो बीस में अप टू टू टेराबाइट्स है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड we twelve देखने को मिलती है। Battery Samsung Galaxy A W S चार में पाँच हज़ार एम ए एच जबकि ज़ीरो ट्वेंटी में चार हज़ार पाँच सौ एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही थ्री कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Samsung Galaxy A four four gigabytes RAM चौंसठ गीगाबाइट स्टोरेज के साथ एक तीन चार नौ नौ रुपीस में मिल जाता है। और बात करें ज़ीरो बीस की तो वो आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Samsung Galaxy A W S चार में छः फ़ायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें I N F I N I X zero twenty की तो उसमें सात फ़ायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में ज़ीरो बीस आगे है, मेन कैमरा में ज़ीरो बीस आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में ज़ीरो बीस आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy A twenty two है, दूसरा Moto G seventy one five G है, तीसरा Samsung Galaxy M thirty three five G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo Y fifteen S twenty twenty one है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।